हले जब आप सभी को फिर से एक बर स्वागत करता हूं मेरे एक लेख वीडियो में फिर डेली का करीब में 70-20 कॉमाण्ड रिशीप करता हूं जिस कॉमाण्ड में ये लिखा हुआ रहता है कि मेरा आज इतना पैसा मेरा चला गया आज उतना पैसा चला गया मेरे साथ ऐसा हु वाला हो कि किस तरह से आप डिजिटल सिक्योर हो सकते हैं जिस तरह झालोग android बिना android के दोद हैं फिल धरित वे नहीं जाते तो सी तरह अगर हम लोग shopping करते हैं फिल दिजिटल तो ऊपनाहोगा जिस तरह से आप आप अपना किसी भी चीज को सरग सीज़ार करते हैं और आपको पता है कि वह उस जगह में अगर हम रखते हैं तो वह चीज सुरक्सित हो जाता है नेक्स टाइम जब आप वह पर जाईएगा तो वह चीज आपको मिल जाएगा तो फेंसिक उसी तरह अगर आप डिजिटली जैसा आप मोबाइल के अंदर एम वालेट या इंटरेट ब सकते तो फेंस उसी तरह अगर आप जिस तरह से कोई चीज को आप रखते में सेटव जगह धिक उसी तरह टेटली डाटा को आपको ड्सके बोट वहत दूत्रा करता हूं ऋढ़र यहात रहे लोग कोई भी अगर कोई भी लालच भरा कोई भी मैसेज या लाल बरा बात अगर कोई भी बता दे तो उसी टाइम में बैंक डिटेल्स आधार डिटेल्स अपना एड्रेस डिटेल्स पूरा डाटा दे रहेता है क्यों देखिए इस टाइम में फ्री में आपको कोई कुछ नहीं देगा फिरी में इस टाइम में तो कोई किसी को कुछ भी नहीं देत आगर आपको discount मिल रहा है मतलब आप पोड़क को खरीद रहे हैं उसके बाद ही आपको discount मिल आपको पोड़क्त लेना होगा तभी आपको discount मिले तो मतलब जाने से आपको पोड़क नहीं देदेगा उसमें तामसन कंडिशन लिखा हो रहता है छोटा जैसा तो अगर आप 1000 का सौपिंग करते हैं तभी हम आपको 100% डिसकाउंट करेंगे किसी दूसरे प्रोड़क्ट के उपर तो फिन इस तरह का जो कॉल आपके पास आता है जो SMS आपके पास आता है वो सारा SMS को ध्यान से पहले देखी के मैसेज कहां से आ रहा है कॉल कहां से आ रहा है अगर जो हमको मांग रहा है वो क्या सब्सक्राइब देने से कोई नुकसान हो सकता है यह सारा चीज आपको सोचना होगा तभी आप किसी को कुछ चीज दे सकते हैं मेरे से बात हुआ दो दिन पहले एक लड़का से मेरा ही है तो फोन कॉंटक हुआ कि मेरा कॉमेंड के कॉमेंड में वो अपना मोबाइल नमबर छोड़ दिया था जब हमसे बात हुआ पात होने के बाद पता चला है उसके साथ जुलाई मैना में करीब 35 हयार रुपे का स्कैम हो चुका है मैं आप लोग भी नहीं दिखाऊंगा तो करीब उसके साथ 35 हयार रुपे का स्कैम हो चुका है कौन सा स्कैम वही के बीसी लोटरी मेसेज आया उसके बाद बोला गया कि आपने अपने जल्दी से ये फांट टांसपर करो ये टैक्स है गौवर्मेंट टैक्स है आपको देना पड़ेगा नहीं तो आपका जो अमाउंट है हम टांसपर करने ही पा रहे हैं और उस लड़का ने बहुती कम उमार था उसका करीब 18-19 साल उसका उमर था तो करीब 35 रुपय वह था उन में टांसपर कर दिया बार-बार में में हमको स्कीन सोट भी बेजा कि कितना पैसा उन सीम एक्सपायर हो जाएगा आपका बैंक का के वोई सी खतम हो गया है या आपका ATM काड ब्लॉक हो गया है तो पहले आपको डराएगा उसके बाद आपसे जो मांगेगा आप दे दीजिएगा और उसी के बाद आपके साथ स्कैम हो जाएगा ढरिये मत पहले जो सामने वाला बंदा जो बोल रहा है उसको पहले सुनिये उसके बाद सोचिये उसके बाद जो देना है दीजिए तो फिर इसी तरह से आप ऑनलाइन स्कैम से बच सकते हैं तो वीडियो कैसा लगा जरों को कॉमेंट करके बताएगे चैनल में अगर आपने हैं चैनल स्काइब करिये में इ थैंक यू पर वाचिंग आइवा ट्रेडिंग वीडियो ओनलाइन स्कैम से बच के रहिए